हेलो फ्रेंड्स इंडिया फर्स्ट के खास प्रोग्राम इंटर्टेन्मेंट फर्स्ट में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों भारत में दो वयस्कों के बीच सम्लैंगिंग संबंद बनाना अब अपराद नहीं है जी हां सुप्रीम कोट ने गुरुवार को दो वय फिल्मों में इसे बेबाकी से दिखाया गया है इन फिल्मों के कंटेंट को लेकर कटर पंथियों ने काफी विरोध भी किये तो आईए हम आपको बताते हैं कि बॉली वुट की कौन सी फिल्में हैं जिसमें होमोसेक्श्वालिटी को दिखाया गया है होमोसक्श्वालिटी पर आधारित फिल्मों में साल 1996 में आई फिल्म फायत काफी चर्चित रही दीपा महता की इस फिल्म में इस विशे को बखु भी दिखाया गया है फिल्म की कहानी दो ऐसी औरतों की है जो की रिष्टे में जेठानी और देवरानी है दोनों समय के साथ समलेंगिक हो जाती है शवाना आजमी और नंदिता दास ने ये किरदार निभाए थे साल 2015 में आई मनोज बाचपेई की फिल्म अलीगर एक ऐसे टीचर के बारे में थी जो की समलेंगिक है फिल्म में मनोज ने बहुत ही खूपसूरत तरह से एक समलेंगिक का किरदार निभाया जिसके लिए उन्हें सराहना भी मिली थी फिल्म को हंसल मैता ने निर्देशित किया था जिसमें राजकुमार राव का भी एक एहम किरदार था साल 2016 में आई कपूर एंट संस बड़ी स्टार कास्ट की फिल्म थी शकुन बत्रा के डाइरेक्शन में बनी इस फिल्म में पाकिस्तानी अदाकार फवात खान ने एहम किरदार निभाया था फिल्म में फवात समलैंगी के किरदार में होते हैं लेकिन समाज के डर से वो इसे छिपाते हैं जब इस बारे में घर वालों को पता चलता है तो वो उसे पाप समझ बैठते हैं इस पूरी कश्मकस से जूजते हुए एक शक्स की कहानी को फिल्म में दिखाया गया है साल 2005 में आई फिल्म माई ब्रदर निखिल एक ऐसे शक्स की कहानी है जो एक स्विमिंग चैंपियन होने के साथ समलैंगिक भी है हलाकि निखिल इस फिल्म में HIV का शिकार हो जाता है इस वज़त से उसे स्विमिंग टीम से बाहर कर दिया जाता है इस फिल्म में संजय सूरी ने लीड रोल निभाया है जिसमें जूही चावला ने उनकी बेहन का रोल निभाया था साल 2004 में आई फिल्म गल्फ्रेंड पर बहुत हंगामा हुआ था जैसा कि फिल्म के नाम से पता चल रहा है कि फिल्म में लेस्बियन रिष्टे को दिखाया गया था फिल्म में ईशा कॉपिकर और अमरिता अरोरा ने लीड रोल किया था आयम साल 2010 में आई ये फिल्म नैशनल एवार्ट जीतने वाली पहली गे फिल्म थी फिल्म में चार अलग-अलग कहानिया दिखाई गई थी जिसमें से एक कहानी समलेंगिकता पर आधारी थी इस कहानी में राहुल बोस और अरजुन मातुर ने मुक्ष किरदार निभाया है वैसे इन फिल्मों के अलावा कई मसाला फिल्मों में भी समलेंगिक चरित्र दिखाए गए है हलाकि इन्हें किसी विमर्ष की बजाए कहानी में कॉमेडी के लिए इस्वाल किया गया है तो दोस्तों होमोसेक्श्वालिटी पर बेस कुछ बॉलीवुट की फिल्मों के बारे में ये इनफोमिशन आपको कैसी लगी इंटर्टेन्मेंट इंडस्री से जुड़े और किल सब्जेक्ट्स के बारे में आप जानना चाहते हैं ये भी आप हमें बताएं आप हमें फेस्बुक, ट्विटर, यूट्यूब और हमारी ओफिशल वेबसाइट www.indiafirstonline के जरिये भी कॉंटाक्ट कर सकते हैं तो इंडिया फर्स्ट नीउस को सब्सक्राइब करना ना भूले सो इट्स एकता सिंह साइनिंग आप फॉर तुड़े बाबाई